नमस्ते बच्चों, आज हम कक्षा 10 की पाठ्यपुस्तक क्षितिज भाग दो के पाठ नौबत खाने में इबादत को पढ़ने जा रहे हैं। इस पाठ के लेखक हैं यतींद्र मिश्र, जिनका जन्म उत्तर प्रदेश के अयोध्या ज़िले में 1977 में हुआ। 1977 से आप समझ पा रहे होंगे कि यतींद्र मिश्र एक युवा लेखक हैं। उनकी उम्र तिरालीस वर्ष है। उन्होंने अपनी विश्वविद्यालयी शिक्षा लखनऊ से प्राप्त की। वहाँ से इन्होंने हिंदी विषय में एमए किया और आजकल वे स्वतंत्र लेखन से जुड़े हुए हैं। उन्होंने सहित नाम की अर्धवार्षिक पत्रिका का संपादन किया है। सन 1999 में साहित्य और कलाओं के संवर्धन और अनुशीलन के लिए एक सांस्कृतिक न्यास, जिसका नाम विमला देवी फाउंडेशन है, उसका वे संचालन कर रहे हैं। यतींद्र मिश्र बच्चों, कविताओं की दृष्टि से देखें तो उन्होंने तीन महत्वपूर्ण काव्य संग्रह लिखे हैं, जिनमें यदा कदा, अयोध्या तथा अन्य कविताएँ और ड्योढ़ी पर आलाप हैं। इसके अलावा उन्होंने शास्त्रीय गायिका गिरजा देवी के जीवन और संगीत साधना पर एक पुस्तक लिखी है, जिसका नाम है गिरिजा। रीतिकाल के अंतिम प्रतिनिधि कवि द्विजदेव की ग्रंथावली का संपादन भी उन्होंने किया है। उसमें वे सह संपादक के रूप में शामिल थे और 2000 सन में यह प्रकाशित हुई। उनकी कुंवर नारायण पर केंद्रित दो पुस्तकें हैं। इसके अलावा स्पिक मैके के लिए विरासत 2001 के कार्यक्रम के लिए रूपांकर कलाओं पर केंद्रित थाती पत्रिका का भी उन्होंने संपादन किया है। युवा रचनाकार यतींद्र मिश्र को अनेक पुरस्कारों और सम्मानों से सम्मानित किया गया है। इसमें प्रमुख हैं भारत भूषण अग्रवाल कविता सम्मान, हेमंत स्मृति पुरस्कार, ऋतुराज सम्मान इत्यादि। यतींद्र मिश्र ललित कलाओं के साथ साथ समाज और संस्कृति के अनेक आयोजनों से जुड़े हुए हैं। उनकी रुचि उनकी किताबों, उनके लेखन के रूप में हमारे समक्ष आती रहती है और हिंदी साहित्य को समृद्ध करती रही है। आइए बच्चों, अब हम पाठ नौबत खाने में इबादत की तरफ बढ़ते हैं। बच्चों, नौबत खाने में इबादत पाठ दरअसल उस्ताद बिस्मिल्लाह खां का एक व्यक्ति चित्र है। व्यक्ति चित्र यानी उनके व्यक्तित्व को शब्दों के माध्यम से लेखक ने बहुत ही रोचक शैली में हमारे सामने प्रस्तुत किया है। बिस्मिल्लाह खां का परिचय देते हुए उन्होंने बिस्मिल्लाह खां की रुचियों, उनके अंतर्मन की बुनावट, संगीत की साधना, लगन, संवेदनशील भाषा और साथ ही साथ बचपन से कैसे एक साधारण सा बालक जिसके मन में ठीक आपकी तरह जिज्ञासाएं होती हैं, वो विकसित होकर उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के रूप में प्रसिद्ध होता है, जिसे भारत रत्न में शुमार किया जाता है। तो आइए बच्चों, अब हम पाठ की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि कैसे एक साधारण सा बालक जो बिल्कुल आपकी तरह जिज्ञासु था, जो आपकी तरह चंचल था, जिसकी रुचियां भी बिल्कुल आपकी तरह थी, संगीत का बादशाह बन गया। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के रूप में भारत रत्नों में शुमार हुआ। आइए पाठ को हम पढ़ते हैं, साथ ही साथ इसके आशय को, इसके अभिप्राय को और इसके वैशिष्ट्य को भी समझते हुए चलते हैं। नौबत खाने में इबादत। सन 1916 से 1922 के आसपास की काशी, पंचगंगा घाट स्थित बालाजी मंदिर की ड्योढ़ी, ड्योढ़ी का नौबत खाना और नौबत खाने से निकलने वाली मंगल ध्वनि। बच्चों, यहाँ कुछ शब्द ज़रूर आपको अचरज में डाल रहे होंगे। उन शब्दों के अर्थ जानने के लिए आप जिज्ञासु भी हो रहे होंगे। इसमें पहला शब्द आता है काशी। काशी से आशय आज के बनारस शहर से है, जो उत्तर प्रदेश का एक प्रसिद्ध शहर है। इसे आध्यात्म की पाठशाला भी कहा जाता है। कई बार इसे बाबा विश्वनाथ का शहर या नगर भी कहा जाता है। यहीं पर पंचगंगा घाट स्थित है, यानी गंगा जी का एक घाट है जिसका नाम पंचगंगा है। और यहीं पर बालाजी मंदिर है, जो मंदिर जुड़ा है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के जीवन से। इस मंदिर की ड्योढ़ी पर एक नौबत खाना है और उस नौबत खाने पर उस्ताद बिस्मिल्लाह खां की सुर लहरी, उनकी शहनाई बजा करती थी। ड्योढ़ी का अर्थ होता है बच्चों, घर के दरवाजे के सामने का वह हिस्सा जो कि दरवाजे से थोड़ी ऊंचाई पर होता है और वहाँ पर प्रायः पुराने ज़माने में जो बड़े-बड़े घर होते थे वहाँ दरवाजे के ऊपर एक ऐसा स्थान बनाया जाता था जहाँ पर बैठकर सुर लहरी के साथ कुछ वाद्य यंत्र बजाए जा सकते थे। बच्चों, संगीत का भारतीय जीवन में बड़ा महत्व है। प्रायः यह माना जाता है कि दरवाजे से होकर शुभ चीज़ें हमारे घर के भीतर प्रवेश करती हैं और उनको आमंत्रित करने के लिए, उनका स्वागत करने के लिए भारत में पुरानी परंपरा रही है कि दरवाजे के ऊपर मंगल वाद्यों को बजाया जाता था। इन्हीं मंगल वाद्यों में शहनाई एक प्रमुख वाद्य है। अमीरुद्दीन अभी सिर्फ छः साल का है और बड़ा भाई शमशुद्दीन नौ साल का। अमीरुद्दीन को पता नहीं है कि राग किस चिड़िया को कहते हैं और ये लोग हैं मामूजान वगैरह जो बात बात पर भीम पलासी और मुल्तानी कहते रहते हैं। क्या वाजिब मतलब हो सकता है इन शब्दों का? इस लिहाज से अभी उम्र नहीं है अमीरुद्दीन की, जान सके इन भारी शब्दों का वजन कितना होगा। गोया इतना ज़रूर है कि अमीरुद्दीन व शमशुद्दीन के मामा द्वय सादिक हुसैन तथा अली बख्श देश के जाने माने शहनाई वादक हैं। बच्चों, यहाँ पर हम देख रहे हैं कि अमीरुद्दीन यानी अपने उस्ताद बिस्मिल्लाह खां साहब अभी सिर्फ छः साल के हैं। अभी उनका बचपना चल रहा है, यानी कहानी आपको फ्लैशबैक में ले जाती है, या जो व्यक्ति चित्र है वो आपको बचपन में ले जाती है उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के, जब वे छः साल के थे और उनके बड़े भाई नौ साल के, यानी उनसे तीन साल बड़े थे। अभी अमीरुद्दीन को पता नहीं है कि राग किस चिड़िया का नाम है, उन्हें नहीं मालूम राग क्या होता है। बच्चों, राग क्या होता है क्या आप जानते हैं? बच्चों, संगीत में यूँ तो राग का अर्थ प्रेम होता है, लगाव होता है, लेकिन संगीत में राग से आशय स्वरों की एक विशेष शैली से है। स्वर अनेक प्रकार से गाए जाते हैं, हर राग का एक विशेष स्वर होता है और राग अलग-अलग पहरों के लिए यानी दिन के अलग-अलग समय के लिए निर्धारित होते हैं। अभी संगीत के विषय में इतना जानना आपके लिए पर्याप्त है। आप चाहें तो और भी जानकारी इस विषय में प्राप्त कर सकते हैं अपने संगीत शिक्षक से। और आगे इस कहानी में, इस व्यक्ति चित्र में यतींद्र मिश्र कहते हैं कि अभी अमीरुद्दीन और शमशुद्दीन को राग के विषय में नहीं पता किस चिड़िया को कहते हैं। यहाँ मुहावरे के माध्यम से उन्होंने रोचक बनाया है शैली को, जबकि उनके मामू जान वगैरह यानी अमीरुद्दीन और शमशुद्दीन के मामू, वे बात बात पर अलग-अलग रागों का नाम लेते हैं, जैसे भीम पलासी, मुल्तानी इत्यादि। इन शब्दों को जानने की अभी उम्र नहीं है अमीरुद्दीन और शमशुद्दीन की, लेकिन बावजूद इसके उन्हें ये शब्द आकर्षित करते हैं। वे दोनों इतना ज़रूर है उनके साथ कि वे इन्हें पसंद करते हैं, इनके आकर्षण में खो जाते हैं। मामा द्वय सादिक हुसैन तथा अली बख्श देश के जाने माने शहनाई वादक हैं। रसूलन और बतूलन जब गाती हैं तब अमीरुद्दीन को खुशी मिलती है। अपने ढेरों साक्षात्कारों में बिस्मिल्लाह खां साहब ने स्वीकार किया है कि उन्हें अपने जीवन के आरंभिक दिनों में संगीत के प्रति आसक्ति इन्हीं गायिका बहनों को सुनकर मिली है। बच्चों, प्रायः लोग अपने उस्तादों को तो इस बात का श्रेय देते हैं कि उन्होंने उन्हें ज्ञान संस्कार दिए। अपने शिक्षकों को जरूर श्रेय दिया जाता है, लेकिन जो वातावरण से हम ज्ञान प्राप्त करते हैं, जो हमारे बनने में वातावरण का योगदान होता है या ऐसे लोगों का योगदान होता है जिनके विषय में और कोई नहीं जानता, प्रायः हम उन्हें श्रेय देने से चूक जाते हैं।
अमीरुद्दीन बचपन में रसूलन बाई और बतूलन बाई की गली से गुजरते थे। कभी उनसे मिलकर उन्होंने नहीं सीखा, लेकिन उन बहनों के गीत संगीत को सुनकर संगीत के प्रति जो उनकी आसक्ति जागी, जो उनका लगाव जागा, उसका जिक्र किए बिना वे नहीं रहते हैं। वे लोगों को बताते हैं कि उनके मन पर इन बहनों का बड़ा असर पड़ा और एक प्रकार से उनकी अबोध उम्र में अनुभव की स्लेट पर संगीत प्रेरणा की वर्णमाला रसूलन बाई और बतूलन बाई ने उकेरी है। बच्चों, ये बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति है। कहते हैं एक प्रकार से उनके अबोध उम्र में अनुभव की स्लेट पर बालक अमीरुद्दीन की उम्र अबोध थी। अबोध यानी ऐसी उम्र जिसमें उन्हें कुछ विशेष ज्ञान नहीं था। उस समय उनकी अनुभव की स्लेट पर यानी उनके मन के एक तरह से श्याम पट पर, उनके मन के ब्लैक बोर्ड पर संगीत की प्रेरणा की वर्णमाला, संगीत की प्रेरणा की वर्णमाला यानी क ख ग या ए बी सी डी जिसे कहते हैं, यानी शुरुआती जानकारी, शुरुआती आकर्षण, शुरुआती प्रेरणा रसूलन बाई और बतूलन बाई ने उकेरी है, यानी उनके माध्यम से ही उन्होंने शुरू किया। वैदिक इतिहास में शहनाई का कोई उल्लेख नहीं मिलता है। वेदों में शहनाई का कहीं उल्लेख नहीं है। इसे संगीत शास्त्रांतर्गत सुषिर वाद्यों में गिना जाता है। संगीत शास्त्र के अंतर्गत, शास्त्रांतर्गत का अर्थ हुआ शास्त्र जमा अंतर्गत, संगीत के शास्त्र के अंतर्गत यानी लिखित जो संगीत का वर्णन मिलता है उसके अंतर्गत सुषिर वाद्यों में, सुषिर वाद्य यानी फूंक कर बजाए जाने वाले वाद्य, ऐसे वाद्य यंत्र जिन्हें फूंक कर बजाया जाता है, जैसे बांसुरी हो गया, उसी तरह से अरब देश में फूंक कर बजाए जाने वाले वाद्य जिसमें नाड़ी, नरकट या रीढ़ होती है, उसे नय बोलते हैं। शहनाई को शाहे नय अर्थात सुषिर वाद्यों में शाह की उपाधि दी गई है। अब यहाँ समझते हैं, अरब देशों में एक वाद्य यंत्र पाया जाता है और उसे भी फूंक कर बजाते हैं, उसमें भी नाड़ी का प्रयोग होता है, यानी शुरुआत में उसमें भी नरकट घास का एक यंत्र सा लगा होता है जिसको मुंह में लेकर फूंका जाता है, उसे नय कहा जाता है। और शहनाई को उसी आधार पर शाहे नय कहा गया। शाहे नय यानी जो सुषिर वाद्य होते हैं, फूंक कर बजाए जाने वाले वाद्य होते हैं, उनका यह शाह है। शाह का अर्थ क्या होता है बच्चों? शाह का अर्थ राजा, बादशाह। सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में, उत्तरार्ध यानी पहले, शुरुआत में, सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में तानसेन के द्वारा रची बंदिश जो संगीत राग कल्पद्रुम से प्राप्त होती है, में शहनाई, मुरली, वंशी, श्रृंगी एवं मूर्छंग आदि का वर्णन आया है। बच्चों, ये परंपरागत वाद्य यंत्र हैं। तानसेन के विषय में यहाँ बताया गया है, सोलहवीं शताब्दी का उत्तरार्ध यानी 1500 से लेकर 1550 तक सोलहवीं शताब्दी का पूर्वार्ध हुआ। पूर्वार्ध यानी शुरुआत का आधा हिस्सा। तो 1550 से 1600 तक तानसेन ने कुछ ऐसी बंदिशें रची जो संगीत राग कल्पद्रुम से प्राप्त होती हैं और इनमें उन्होंने शहनाई, मुरली, वंशी, श्रृंगी और मूर्छंग आदि वाद्य यंत्रों का वर्णन किया है कि इन वाद्य यंत्रों का प्रयोग किया गया था इस बंदिश में। अवधी पारंपरिक लोकगीतों एवं चैती में शहनाई का उल्लेख बार बार मिलता है। अवधी बच्चों पूर्वी उत्तर प्रदेश की एक भाषा है, अवध प्रांत की भाषा जिसे कहते हैं। ये अयोध्या और उसके आसपास के क्षेत्र की भाषा है। इसी भाषा में प्रसिद्ध राम कथा रामचरितमानस की रचना हुई है। बच्चों, इसके लेखक कौन हैं? इसके लेखक प्रसिद्ध कवि गोस्वामी तुलसीदास हैं। तो अवधि में जो पारंपरिक लोकगीत हैं, यानी अवध क्षेत्र के लोक में प्रचलित गीत, वहाँ के जनजीवन में गाए जाने वाले गीत जिनमें चैती है, उसी में शहनाई के प्रयोग का भी बार बार उल्लेख मिलता है। शहनाई मंगल का परिवेश प्रतिष्ठित करने वाला यह वाद्य यंत्र इन जगहों पर मांगलिक विधि विधानों के अवसर पर ही प्रयुक्त हुआ है। अवध क्षेत्र में मांगलिक विधि विधानों के अवसर पर, यानी मांगलिक शुभ, जिसे मंगल का अर्थ होता है शुभ शुभ कार्यों के दौरान शुभ अवसर को प्रतिष्ठित करने के लिए, यानी शुभत्व का वातावरण बनाने के लिए, अच्छे का वातावरण बनाने के लिए शहनाई का प्रयोग होता है। दक्षिण भारत में मंगल वाद्य नाग स्वरम की तरह शहनाई प्रभाती की मंगल ध्वनि का संपूरक है। नाग स्वरम दक्षिण भारत में एक शहनाई की तरह का ही सुशिर वाद्य है, उसे भी फूंक कर बजाया जाता है। वैसे ही भारत के उत्तरी क्षेत्र में मंगल वाद्य है शहनाई, यह भी मंगल ध्वनि का संपूरक है। प्रभाती यानी सुबह के समय बजाया जाने वाला या गाया जाने वाला गीत संगीत, उसमें मंगल ध्वनि को पूरा करने वाला शहनाई एक वाद्य है। शहनाई के इसी मंगल ध्वनि के नायक बिस्मिल्लाह खां साहब अस्सी बरस से सुर मांग रहे हैं।
इसी शुभ के वातावरण को प्रतिष्ठित करने वाले वाद्य यंत्र शहनाई के उस्ताद हैं, शहनाई के बादशाह हैं बिस्मिल्लाह खां साहब। और 80 वर्ष की उनकी आयु हो रही है, इसके बावजूद वे अल्लाह से, ईश्वर से सच्चे सुर की मांग करते हैं। आशय ये है कि इतनी उम्र होने के बावजूद, देश विदेश में प्रसिद्ध होने के बावजूद आज भी बिस्मिल्लाह खां साहब एक विद्यार्थी की तरह अभी भी रियाज करते हैं। एक विद्यार्थी की तरह अभी भी उन्हें ऐसा एहसास होता है कि उन्हें सच्चे सुर की तमीज़ नहीं हुई है। सच्चा सुर सीखना अभी बाकी है, अभी और अभ्यास किया जाना है, संगीत की साधना को अभी और आगे बढ़ाना है, अभी और सीखना है। सच्चे सुर की नेमत, नेमत यानी वरदान। अस्सी बरस की पांचों वक्त वाली नमाज इसी सुर को पाने की प्रार्थना में खर्च हो जाती है। लाखों सजदे इसी एक सच्चे सुर की इबादत में खुदा के आगे झुकते हैं। वे नमाज के बाद सजदे में गिड़गिड़ाते हैं, मेरे मालिक एक सुर बख्श दे, सुर में वह तासीर पैदा कर कि आंखों से सच्चे मोती की तरह अनगढ़ आंसू निकल आए। यानी उस्ताद बिस्मिल्लाह खां आज हम लोग जिन्हें बहुत प्रसिद्ध शहनाई वादक के रूप में जानते हैं, जिन्हें हम बादशाह मानते हैं संगीत का, वे अपने विषय में कोई घमंड नहीं रखते। हमेशा वे ईश्वर के सामने जब सर झुकाते हैं, जब इस्लाम धर्म के अनुसार वे पांचों वक्त की नमाज पढ़ते हैं, तो सजदे में यानी झुककर जो ईश्वर से प्रार्थना किया जाता है, उस समय वे लगभग गिड़गिड़ाते हुए बोलते हैं कि हे मेरे मालिक, हे मेरे ईश्वर, मुझे एक सुर बख्श दे, एक ऐसा सुर बख्श दे जिसका में वह तासीर हो, तासीर यानी असर हो, प्रभाव हो, कि उसे सुनकर लोगों के हृदय विगलित हो जाएं, लोग भाव विभोर हो जाएं, उनकी आंखों से सच्चे मोती की तरह अनगढ़ आंसू निकल जाएं, अनगढ़ आंसू, ऐसे आंसू जो बनावटी ना हो, यानी लोग भाव विह्वल हो जाएं, भावुक हो जाएं। उनको यकीन है कभी खुदा यूं ही उन पर मेहरबान होगा और अपनी झोली से सुर का फल निकाल कर उनकी ओर उछालेगा, फिर कहेगा, ले जा अमीरुद्दीन, इसको खा ले और कर ले अपनी मुराद पूरी। उस्ताद बिस्मिल्लाह खां साहब को यह भरोसा है कि यदि वे इसी विनम्रता से ईश्वर से प्रार्थना करते रहेंगे, अपने रियाज को करते रहेंगे, संगीत की साधना करते रहेंगे, तो ज़रूर एक दिन ईश्वर प्रसन्न होगा, ज़रूर वह उनके सामने उस फल को देगा जिस फल को खाकर वे अपनी मुराद पूरी कर सकेंगे, यानी वे सच्चे सुर को अपनी शहनाई पर बजा पाएंगे। बच्चों देखिए, हम और आप बहुत सारा काम करते हैं, अध्ययन करते हैं, बहुत सारा संकल्प करते हैं, हम सभी के जीवन के लक्ष्य हैं, लेकिन ये विनम्रता, ये दृढ़ता, यह निश्चय कितना अद्भुत है। बिस्मिल्लाह खां साहब विश्व प्रसिद्ध शहनाई वादक, लेकिन इसके बावजूद उनकी साधना में, उनकी दृढ़ता में और उनकी विनम्रता में कहीं कोई कमी नहीं है। शायद इसीलिए वे उस्ताद बिस्मिल्लाह खां बने, शायद इसीलिए वे शहनाई के बादशाह कहे जाते हैं। तो बच्चों, आपने देखा कि किस तरह से अमीरुद्दीन नाम से जाने जाते थे हमारे उस्ताद बिस्मिल्लाह खां साहब अपने बचपन में। कैसे उनका बचपन बिल्कुल सामान्य बच्चों की तरह ही बीता, कैसे उन्होंने अपने बचपन में शरारतें की, उन्होंने अपने बचपन में वे सभी काम किए जो सभी काम आप करते हैं। उनकी जिज्ञासा बिल्कुल आपकी तरह थी। और कैसे वे विकसित होकर उस्ताद बिस्मिल्लाह खां साहब बने, कैसे आज भी उनका विश्वास अपने रियाज में है, कैसे आज भी उनके अंदर ईश्वर के सामने विनम्र हो जाने की क्षमता है, ईश्वर से यह दुआ मांगने की क्षमता है कि वे उन्हें सच्चा सुर बख्शें। बच्चों, यह विनम्रता, अपने काम के प्रति यह साधना, यह आस्था ही हमें आगे बढ़ाती है। तो आज के पाठ के इस अंश में बस इतना ही। अगले अंश में फिर आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद।